Firstly, a pleasant good morning to all of you. I am Ravina Shekhawat and welcome to my YouTube channel Sparking Future Sshekhawat Bankers. Friends, as always मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक इम्पोर्टेंट करंट अफेयर सेशन। अगर आपको ये करंट अफेयर सेशन अच्छा लगे then please keep supporting, do subscribe my channel. हमारा आज का पहला क्वेश्चन, भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक 2022 तक कमीशन किया जाएगा, इसका नाम क्या है? इसके ऑप्शंस हैं I N S Vikrant, I N S Chapal, I N S Shardul, I N S Chetak. इसका राइट आंसर है I N S Vikrant. Bharat का पहला स्वदेशी विमान वाहक 2022 तक कमीशन किया जाएगा, इसका नाम I N S Vikrant है। ये है I N S Vikrant. इसे कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा बनाया गया है। I N S Vikrant के चालू होने से भारत की रक्षा के लिए युद्ध क्षमता, पहुंच और बहुमुखी प्रतिभा में वृद्धि होगी। I S में लगभग पिचहत्तर प्रतिशत स्वदेशी सामग्री है और इसे भारतीय नौसेना के नौसेना डिजाइन निदेशालय द्वारा डिजाइन किया गया है। इसकी लागत है चौबीस हजार करोड़ रुपए। और अभी के लिए भारत के पास एक ही विमान वाहक है, I N S Vikramaditya. इसके अलावा राजनाथ सिंह ने कर्नाटक के कारवार नेवल बेस का दौरा किया, जिसे प्रोजेक्ट सीबर्ड के तहत विकसित किया जा रहा है। इसका उद्देश्य है एशिया का सबसे बड़ा नौसैनिक बेस बनाना आने वाले 10-12 वर्षों की अवधि में, जो कि तीन नौसेना शक्तियों में से एक हो। भारतीय नौसेना, ये भारतीय नौसेना का लोगो और इसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई और C N S admiral Karambir Singh, headquarter है नई दिल्ली। और जो नौसेना दिवस मनाया जाता है वो 4 दिसंबर को मनाया जाता है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, भारत सरकार ने फेम इंडिया फेज 2 की समय सीमा कब तक बढ़ाई? इसके ऑप्शंस हैं जनवरी 2030, मार्च 2024, अप्रैल 2025, मार्च 2022। इसका राइट आंसर है मार्च 2024। भारत सरकार ने फेम इंडिया फेज 2 की समय सीमा को, अ, मार्च 2024 तक बढ़ाया है। भारी उद्योग विभाग और सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय ने सरकार की flagship electronic vehicle EV promotion scheme FAME India phase 2 की इलेक्ट्रॉनिक वाहन मैन्युफैक्चरिंग के लिए समय सीमा 2024 तक बढ़ा दी गई है। ये फेम इंडिया, अ, फेम इंडिया इसकी फुल फॉर्म है faster adoption and manufacturing of electric vehicles in India phase second. यह फेज, अ, यह phase India, FAME India phase second Bharat सरकार 2019 से 31 मार्च 2022 तक, अ, 3 साल की अवधि के लिए 10 करोड़ रुपए का बजट रखा था, लेकिन कुछ रीजन की वजह से कंप्लीट नहीं हो पाया है। भारी उद्योग, अ, और सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर, राज्य मंत्री हैं अर्जुन राम इसके अलावा आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने स्मार्ट सिटी मिशन अमृत और P M A Y U की छठी वर्षगांठ मनाई है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में कौन से राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में दो दिवसीय हेमिस महोत्सव मनाया गया है? इसके ऑप्शन हैं कर्नाटक, जे एंड के, लद्दाख, केरल। इसका राइट आंसर है लद्दाख। हाल ही में लद्दाख जो केंद्र शासित प्रदेश है, इन्होंने दो दिवसीय हेमिस हेमिस महोत्सव मनाया है। ये देखिए हेमिस महोत्सव की तस्वीर। यह तिब्बती चंद्र कैलेंडर के पाँचवें महीने के दसवें दिन मनाया जाता है, जिसे गुरु पद्मसंभव की जयंती माना जाता है। इन्हें दूसरे बुद्ध भी कहा जाता है। यह दो दिवसीय भव्य त्योहार है जो बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। इसमें नकाबपोश नृत्य को छम नृत्य के रूप में भी जाना जाता है, जो बुरे पर अच्छाई की विजय को दर्शाते हैं। लद्दाख के हेमिस महोत्सव का मुख्य आकर्षण यही है, ऐसे कपड़े पहनते हैं लोग और डांस करते हैं। त्योहार के दौरान लोगों को स्थानीय शराब चांग भी परोसी जाती है। लद्दाख के उपराज्यपाल राधा कृष्ण माथुर, राजधानी लेह, कारगिल। इसके अलावा ऊर्जा का संयुक्त राष्ट्र उच्च स्तरीय वार्ता 2021 आप 21 से 25 जून 2021 से आयोजित किया गया था। यह संयुक्त राष्ट्र ऊर्जा की पहल है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, रूस में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा 2021 का नौवें मॉस्को सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? इसके ऑप्शंस हैं एस जयशंकर, अजय कुमार, राजनाथ सिंह, अमित शाह। इसका राइट आंसर है अजय कुमार। रूस में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा 2021 का नौवें मॉस्को सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व अजय कुमार ने किया है। ये रक्षा सचिव हैं। इस सम्मेलन में 600 से अधिक लोग उपस्थित थे। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने संबोधित किया। भारत का प्रतिनिधित्व जो कि रक्षा सचिव अजय कुमार ने किया। कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ाई में सैन्य एजेंसियों की भूमिका, यह एक विषय था। ये देखिए, the role of military agency in fight against in new corona virus infection COVID nineteen संबोधित किया। इस सम्मेलन में रूसी राष्ट्रपति जनरल सर्गेई शोइगु के अन्य देशों के रक्षा विभागों के प्रमुख के साथ द्विपक्षीय बैठकें की। मतलब इसके अलावा उन्होंने अलग अलग बैठकें सबके साथ द्विपक्षीय बैठकें की हैं। इसके अलावा संतोष गंगवार को जी ट्वेंटी श्रम और रोजगार मंत्रियों की बैठक 2021 को संबोधित किया है संतोष कुमार गंगवार ने। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, चीन 2021 में भारत में निर्यात में कौन से स्थान पर है? इसके ऑप्शंस हैं पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे। इसका राइट आंसर है दूसरे। चीन 2021 में भारत में निर्यात में दूसरे स्थान पर है। मतलब चीन 2021 में भारत का दूसरा सबसे बड़ा एक्सपोर्ट पार्टनर है। चीन ने यूएई को रिप्लेस किया है और शीर्ष पर यूएसए है।
यूएसए का एक्सपोर्ट है इक्यावन पॉइंट छः बिलियन अमेरिकी डॉलर, वहीं पर चीन का है इक्कीस पॉइंट दो बिलियन अमेरिकी डॉलर और थर्ड स्थान पर सोलह पॉइंट सात बिलियन अमेरिकी डॉलर एक्सपोर्ट के साथ तीसरे स्थान पर आ गया है यूएई। चीन की राजधानी है बीजिंग, राष्ट्रपति है शी जिनपिंग, मुद्रा है रेनमिनबी। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, एनडीडीबी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? इसके ऑप्शन है अजय कुमार, मिनेश शाह, अशोक कुमार, महेश कुमार शर्मा। इसका राइट आंसर है Minesh Shah. NDDB national dairy development board, इसका अध्यक्ष मिनेश शाह को नियुक्त किया गया है। जो एनडीडीबी बोर्ड के कार्यकारी निदेशक मिनेश शाह ने जून एक 2021 से छह महीने के लिए एनडीडीबी के अध्यक्ष के रूप में अतिरिक्त कार्यभार संभाला है। ये वर्षा जोशी की जगह लेंगे। जो वर्षा जोशी है, इनका कार्यकाल 30 मई 2021 को समाप्त हो गया था। ये अंतर्राष्ट्रीय डेयरी महासंघ की भारतीय राष्ट्रीय समिति के सदस्य सचिव भी हैं। एनडीडीबी के स्थापक वर्गीज कुरियन, स्थापना 16 जुलाई 1965 में हुई और उसका हेडक्वार्टर है गुजरात में। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, डीआरडीओ ने कौन से रॉकेट का परीक्षण किया है? इसके ऑप्शंस हैं पिनाका, शक्ति, पृथ्वी, अग्नि। इसका राइट आंसर है पिनाका। हाल ही में डीआरडीओ ने पिनाका का परीक्षण किया है। डीआरडीओ ने ओडिशा के चांदीपुर से, ये देखिए पिनाका रॉकेट, डीआरडीओ ने ओडिशा के चांदीपुर में एकीकृत परीक्षण रेंज आईटीआर से विदेशी रूप से विकसित पिनाका रॉकेट और विदेशी रूप से विकसित 122 मिमी कैलिबर रॉकेट के उन्नत रेंज संस्करणों के विस्तारित रेंज संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। दोनों रॉकेट पुणे स्थित आयुध संस्थान और विकास प्रतिष्ठान और उच्च ऊर्जा सामग्री अनुसंधान मतलब ए आर डी ई और उच्च ऊर्जा सामग्री अनुसंधान प्रयोगशाला मतलब H E M R L द्वारा विकसित किया गया है। जो पि, जो ये पिनाका रॉकेट है, यह मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर से दागे गए पिनाका रॉकेट सिस्टम परीक्षण का उन्नत रेंज है, जो कि 45 किलोमीटर तक की दूरी का लक्ष्य नष्ट कर सकता है। वहीं 122 मिमी कैलिबर रॉकेट यह 40 किलोमीटर तक के लक्ष्य को नष्ट कर सकता है। A R D E A R D I इसके निदेशक हैं doctor V Venkateswara Rao, headquarter Pune, Maharashtra में। वहीं पर H E M R L इसके निदेशक हैं के पी एस मूर्ति और इसका जो हेडक्वार्टर है वो पुणे, महाराष्ट्र में है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये करंट अफेयर सेशन अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए एंड वीडियोज़ को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you.